नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कन्या राशि अप्रैल मई जून 2021 मचेगा बड़ा तहलका। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कन्या राशि वालों के लिए अप्रैल मई और जून 2021 माह के भविष्यफल के बारे में। तो बंधुओं, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। कन्या राशि वालों, अप्रैल का महीना सामान्य से बेहतर रहेगा। कार्य क्षेत्र के लिहाज से व्यापार करने वाले जातकों के लिए इस माह अच्छा ग्रोथ मिल सकता है। नौकरी पेशा वाले किसी महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट पर जो नौकरी करते हैं, जो जॉब करते हैं, उन्हें किसी महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट पर काम कर सकते हैं या मिल सकता है, तरक्की भी हो सकती है। व्यापारियों के लिए व्यापार में विस्तार होगा तथा कार्यक्षेत्र में उन्नत का योग भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि भाग्य का स्वामी सूर्य का राशि परिवर्तन कर मीन राशि में आना, शुक्र के साथ बैठना एक अच्छा योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यह आपके लिए यानी कन्या राशि के जातकों धन के लिए बेहतरीन समय रहने वाला है। संपत्ति में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। वित्त स्थिति में सुधार होगा कन्या राशि के जातकों के लिए। साथ ही सेहत भी उत्तम रहेगी, परंतु प्यार के मामले में प्यार करने वाले जातकों के लिए इस महीने में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आप दोनों के बीच मतभेद व झगड़ा हो सकता है, इसलिए हमने कहा कि मचेगा बड़ा तहलका। तो इस समय आपको सतर्क रहना होगा। इस महीने के मध्य में कन्या राशि के लोगों के लिए बहुत अच्छा, यानी कि यानी होने तो बहुत अच्छा वाला है, लेकिन फिर भी आपको सतर्कता बरतनी है, अपनी वाणी पे कंट्रोल बनाए रखना है, किसी प्रकार के विवाद नहीं करना है, क्योंकि शनि का मकर राशि में बैठना एवं सूर्य का राशि परिवर्तन के कारण कुछ बेहतर परिणाम भी प्राप्त होंगे, कुछ अच्छे यानी लाभ की प्राप्ति होगी धन के मामले में, आपके जॉब के मामले में, लेकिन प्रेम संबंधों में थोड़ी खटास देखने को मिलेगी। तो इस महीने में कई शुभ राजयोग और धनयोग का निर्माण होने जा रहा है, जिसके चलते आपको आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। शेयर मार्केट और लॉटरी सट्टा में भी अच्छा खासा मुनाफा कमाते हुए नजर आएंगे। इस समय में आपके स्वास्थ्य में सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। परिवार व प्रेम के लिए सही संकेत दे रहा है। प्रेमी अपने रिश्तों में आगे बढ़ सकेंगे, वहीं परिवार वाले सुख शांति का अनुभूत करेंगे। लेकिन व्यापार व वैवाहिक जीवन के लिए मई का महीना बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि व्यापार पर शनि की दृष्टि पड़ना इस समय में मन को बेचैन करेगा, जिसके चलते कन्या राशि के जातकों विचारों में मतभेद हो सकता है। अगर आप आपसी यानी पार्टनरशिप में व्यवसाय कर रहे हैं या आपके वैवाहिक जीवन के साथ थोड़े बहुत विचारों में मतभेद हो सकते हैं। आप कहेंगे कुछ और और वो समझेंगे कुछ और, जिसकी वजह से अलगाव पैदा हो सकता है, दूरियां पैदा हो सकती हैं, मतभेद के कारण तलाक जैसी स्थितियां पैदा हो सकती है। तो इन चीज़ों को आपको संभालने की आवश्यकता होगी। क्रोध यानी कि आपको क्रोध नहीं करना है, अपनी वाणी पर संयम बरतना है, जो आपके वैवाहिक जीवन व व्यापार के लिए सही यानी नहीं रहेगा। अगर आप क्रोध करेंगे तो सही नहीं रहेगा, इसलिए क्रोध नहीं करना है, धैर्य से काम लेना होगा। कन्या राशि वालों, जून का महीना भी कन्या राशि वाले जातकों के लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। कार्य क्षेत्र व व्यापार के लिहाज से देखा जाए तो कन्या राशि वाले जातकों के लिए यह समय काफी उत्तम रहने वाला है।
आपको कार्यों में सफलता मिलेगी। कन्या राशि के जो लवर्स के लिए यह समय अच्छा रहेगा, धन के लिए यानी कि उत्तम समय है। अब मई के महीने में कन्या राशि के जातकों आपके लवर्स के लिए अच्छा नहीं था, लेकिन जून का महीना आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है और धन लाभ होगा, लेकिन स्वास्थ्य की दृष्टि से इस समय को उत्तम नहीं कह सकते। शनि और चंद्रमा का विशेष योग व शनि की दृष्टि हेल्थ के घर में पड़ना स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं कह सकते। शनि की वक्री होना यानी शनि का वक्री होना, बृहस्पति का भी इसी महीने में वक्री होना शुभ फल देने वाला होगा, लेकिन मिला जुला फल देगा। लेकिन शनि का वक्री होना स्वास्थ्य में, करियर में थोड़ा उतार चढ़ाव बनाने वाला साबित होगा। तो कन्या राशि वालों इन तीन महीनों में मिश्रित परिणाम लेकर आने वाले हैं, साबित होंगे, क्योंकि शुरुआती महीनों में बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा। विशेष तौर पर अप्रैल तक का समय आपके लिए कई परेशानियों को लेकर आ सकता है। मई में भी लवर्स के लिए हो सकता है। यदि आप व्यापार करते हैं तो आपके लिए यह समय ठीक ठाक रहने वाला है, लेकिन किसी सहयोगी के साथ व्यापार कर रहे हैं तो कन्या राशि के जातकों को यानी कि यहाँ पर थोड़ी हानि होने की आशंकाएं बनती हुई दिखाई दे रही है। आपकी आर्थिक जीवन की बात करें तो आपके लिए बेहतर रहने वाला है। इसके अलावा आपको धन से जुड़ी कई परेशानियों से गुजरना पड़ेगा। कन्या राशि के जो छात्र हैं इनको इन तीन महीनों में बहुत मेहनत करने की जरूरत होगी। आपके मेहनत के कारण ही आपको बेहतर परिणाम मिलेंगे, सफलताएं मिलेंगी, विदेश जाने के मौके मिलेंगे, विदेश में पढ़ाई करने का मौका मिलेगा, विदेश से संबंधित कोई योजनाओं पर काम कर सकते हैं और विदेश में जाकर अच्छे संस्था या उच्च डिग्री प्राप्त करने के इच्छुक हैं तो कन्या राशि के जातकों बेशक बेशक आप जा सकते हैं, वहां पर आपको बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातक जो बाहर विदेश में व्यवसाय करते हैं, कारोबार करते हैं, बिजनेस करते हैं, उन्हें भी अच्छा खासा धन लाभ हो सकता है। लेकिन फिर भी आपको इस दरमियान किसी को कर्जा उधार नहीं देना है और लॉटरी सट्टा के बहुत चक्कर में ना पड़ के बल्कि सामान्य तौर पर थोड़ा सा सावधानी पूर्वक चले। हालांकि आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, कई तरह के आपको धन के प्रोजेक्ट मिलेंगे, कई तरह के डील फाइनल होते नजर आएंगे। काफ़ी समय से जो परेशानियां थी, कई महीनों से जो आपका बिजनेस व्यापार में मंदी का दौर चल रहा था, बहुत बुरी तरह से आप घाटे में चल रहे थे, तो कन्या राशि के जातकों अप्रैल, मई और जून 2021 का ये तीन महीना आपके लिए कई तरह के लाभदायक साबित सिद्ध होगा। कई तरह के प्रोजेक्ट मिलेंगे और नई डील फाइनल होंगे जो आपके बिजनेस व्यापार में तेजी लेकर आएगा। तो कुल मिला के कहा जाए तो कई तरह की चुनौतियों का सामना भी करना पड़ेगा। कैरियर में आपके जॉब में बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे, दूसरी कंपनी में जाने का अवसर मिलेगा, दूसरी कंपनी से में यानी कि ऑफर आ सकते हैं। विदेश में जो जॉब कर रहे हैं कन्या राशि के जातकों उनको भी बड़े कंपनी से ऑफर आ सकते हैं, मल्टीनेशनल कंपनी से जुड़ने का मौका मिलेगा। उच्च अधिकारी जो आपके वरिष्ठ अधिकारी हैं उनके साथ तालमेल बेहतर बना के चलेंगे तो कन्या राशि के जातकों आपके प्रमोशन के योग भी जल्द खुशखबरी सुनाई दे सकती है। इंपॉर्टेंट काम यानी जो अधूरे थे, पेंडिंग थे, वो पूरे करते नजर आएंगे। परिवार का सहयोग प्राप्त होगा, परिवारजनों के साथ घुलने मिलने का मौका मिलेगा। शादी विवाह और आपको पार्टियों में जाने का अवसर मिलेगा। आपके घर में किसी जो सिंगल जातक, जो कन्या राशि के जातकों अभी तक आपकी शादी नहीं हुई, विवाह नहीं हो पा रहे थे, किसी कारणवश रिश्ते टूट जा रहे थे, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा अवसर है। अप्रैल से लेकर जून तक महीने में आपकी शादी के रिश्ते आ सकते हैं, तय हो सकते हैं और आप वैवाहिक जीवन के बंधन में बंध सकते हैं। और दाम्पत्य जीवन, दाम्पत्य जीवन में आपको सावधानी बरतनी है। हालांकि जून का महीना आपके लिए बहुत शानदार रहेगा, लेकिन आपको मई के महीने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको आपस में मतभेद को दूरी बनाना है। जो आपके विवाद हैं या आपसी तनाव है, जो आपके विचार ना मिलना, इन चीज़ों को आपको यानी कि ख़त्म करना होगा और आपसी मतभेदों को दूर करना होगा और आपस में विचारों को मिलाना होगा, तभी जाकर आपके लिए बेहतर होगा कन्या राशि के जातकों। वैसे स्थितियां काफ़ी अच्छी रहने वाली है, किसी प्रकार के मतभेद ना पैदा होने दें। अगर आप चीज़ों को बेहतर तरीके से हैंडल करते हैं तो हर चीज़ अच्छी होगी। अब यहाँ स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहने वाला है, कई तरह के आपको अच्छे यानी अवसर मिलेंगे और लवर्स के लिए भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। हालांकि लवर्स के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, खासकर जून का महीना आपके लिए घूमने फिरने का मौका मिलेगा, एंजॉय करते हुए नजर आएंगे। प्रतिष्ठित व्यक्तियों से इन तीन महीनों में मुलाकात कर सकते हैं कन्या राशि के जातकों। मई, जून और ये जो अप्रैल का महीना होगा तो कन्या राशि के जातकों बड़े लोगों से मिलना जुलना, दोस्ती पहचान हो सकती है और कुछ इंपॉर्टेंट काम हो सकते हैं। साथ ही साथ यात्राएं हो सकती हैं, यात्राओं से आपको लाभ हो सकता है। ये यात्राएं कन्या राशि के जातकों काफ़ी ज़्यादा आपके लिए लाभदायक सिद्ध साबित होगी। हालांकि आपको इन बीच में दुर्घटनाओं से सावधानी बरतनी है, चोट चपेट न लग जाए इसलिए आपको सावधानी जरूर बरतनी होगी। कहीं भी आप बाहर जाते हैं, पैदल चलते हैं तो आप सावधानी पूर्वक चलें या खुद ड्राइविंग करते हैं तो सावधानी पूर्वक चलें। सेहत को लेकर ज़्यादा चिंताएं ना करें, हालांकि सेहत में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आने की संभावना बन सकती है। आपके घर में किसी सदस्य के हार्ट के पेशेंट है या शुगर के पेशेंट हैं तो उन्हें या बीपी के संबंधित कोई परेशानी वो आ सकती है या पुरानी कोई बीमारी आपको है तो वो आपको परेशान कर सकती है। हालांकि आप योगाभ्यास का सहारा लें और समय समय पर चिकित्सक सलाह लेते रहेंगे तो कन्या राशि के जातकों आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होने वाला है। कन्या राशि को विशेष तौर पर आप कई तरह के लाभ, कई तरह की कामयाबी आपको मिलने वाली है और अपने बिजनेस व्यापार में एक नई तेजी देखने को मिलेगी। आपके रुके हुए कुछ इंपॉर्टेंट काम पूरे होते नजर आएंगे। आप अपने बिजनेस व्यापार में नई प्लानिंग के साथ उतर सकते हैं और ये प्लानिंग आपको लिए सही साबित होगी, क्योंकि बिजनेस व्यापार को लेकर काफ़ी उत्साहित नजर आएंगे। नए निवेश की शुरुआत करने के लिए सोच रहे हैं तो ये अवसर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आप रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, ज़मीन प्रॉपर्टी का काम करते हैं तो कन्या राशि के जातकों आपके लिए बहुत ही अच्छे धन लाभ के योग बनते हुए नजर आएंगे। और यहाँ पर आप दलाल के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं, बैंकिंग के क्षेत्र में जुड़े हुए हैं तो कन्या राशि के जातकों आपके लिए बहुत अच्छे लाभ के योग बने हुए हैं। खासकर आप कुछ ऐसे क्षेत्र से जुड़े हुए हैं जहां से आपको आकस्मिक रूप से धन का लाभ होता हुआ नजर आएगा। तो कुल मिला के कहा जाए तो अप्रैल, मई और जून का महीना कन्या राशि के जातकों बहुत ही शानदार रहने वाला है। बस आपको स्थितियों को अच्छे से हैंडल करने की जरूरत होगी। उपाय की बात करें तो कन्या राशि के जातकों इन तीन महीनों में आपको क्या करना है उपाय के तौर पर, आपको सूर्यदेव को एक लोटा जब जल दें तो लाल फूल डाल के दें, साथ ही साथ गाय को एक रोटी खिलाएं और आपको हल्दी यानी कि हल्दी जो गांठ वाली होती है उसे पीले कपड़े पे बांध के और आप किसी मंदिर में रख दें या किसी गरीब निर्धन को दे दें। साथ ही साथ आपको विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करना है और हरी मूंग का आपको बुधवार के दिन दान करना है। ये आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। तो कन्या राशि के जातकों, ये था आपके लिए अप्रैल, मई और जून 2021 का राशिफल। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और उसे शेयर करें। जय शनिदेव।